हेलो दोस्तों क्या सो आप सब स्वागताब सभी का टेक करीजी यूटूब चनल में आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि फोन पे में प्राइमरी बैंक एकाउंट कैसे चेंज करें जैसे दोस्तों अगर आपने फोन पे में दो तिन बैंक एकाउंट को एड करके रखा है और दोस्तों आप प्राइमरी बैंक एकाउंट को चेंज करना चाहते हैं तो इस वीडियो में आपको जो है नया तरीका बताने वाले हैं क्योंकि दोस्तो फोन पे में एक नया अपडेट आ गया है जिसके बाद देख सकते हैं फोन पे का सभी आप्सन चेंज हो गया है और इस वीडियो में आपको नया तरीका बताने वाले हैं कि आप फोन पे में प्रैमरी बैंक एकाउंट को कैसे चेंज कर पाएंगे दोस्तो और आप भी अपने फोन पे में प्रैमरी बैंक एकाउंट को चेंज करना चाहते हैं तो दोस्तो आप इस वीडियो को आखरी ताक जोड़ देखिएगा नमस्कार दोस्तों मेरा नमी सानू वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ में जरूर सेयर किजिएगा चैनल को सबस्क्राइब करके वगल में घंटा देखना को मिलेगा उसको भी दबा दिजिएगा दोस्तों फोन पे में प्रैमरी बैंक एकाउंट चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है आपको जो है फोन पे आपको अपडेट कर लेना देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों आपको एक उप्शन मिल रहा है प्रोफाइल का या फिर दोस्तों यहाँ पर आपका जो फोटो भी सो करेगा तो आपको क्या करना है इस उप्शन के उपर किलिक कर देना है जैसे दोस्तों आप इस उप्शन के उपर किलिक करेंगे तो य एक्सिस बैंक दूसरा है state bank of India और तीसरा है pertyum payments bank देख सकते हैं अभी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो है एक्सिस bank account जो है primary account में set है अगर आप इसे change करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको क्या करना होगा देख सकते हैं यहां पर आपको इस तरह से scroll करना है और जिस भी bank account को आप प्रामरी में set करना चाहते हैं जिस account को आप प्रामरी में लगाना चाहते हैं चेंज करना चाहते हैं आपको दुस्तो क्या करना है simply उस bank के उपर click कर दिना है जैसे दुस्तो मुझे पेटियम payments bank को primary bank account में change करना है primary account में set करना है तो यहाँ पर दूस्तो हम क्या करेंगे Paytm payments bank के उपर click कर देंगे जैसे दूस्तो आप click करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक option मिलेगा set as primary और यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक option मिलेगा इसके उपर आपको टिक कर देना है जैसे दोस्तों आप इसके उपर टिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक option मिल रहा है confirm का तो आपको जो है confirm वाले option के उपर click कर देना है जैसे दोस्तों आप click करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो है प्रैमरी एकाउंट चेंज हो गया है फोन पे में तो इस तरह से दोस्तों आप जो है प्रैमरी एकाउंट चेंज कर सकते हैं फोन पे में नया तरीका दोस्तों मैंने आपको बता दिया है वीडियो पसंदा इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ में जरूर सेयर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके वगल में घंटा देखना को मिलेगा उसको भी दबा दीजिएगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद